नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। दोस्तों, बच्चों, आज हम बात करेंगे तवे के बारे में। तवे का रख रखाव कैसे किया जाए, नया तवा लाना है तो किस दिन लाएं, तवे को किस दिशा में रखें और नए तवे पर रोटी बनाना कब शुरू करें, इन सभी बातों के बारे में हम जानेंगे। पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और पास में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। नंबर वन, दोस्तों बच्चों, तवा एक ऐसी चीज़ है जिसका प्रयोग हर घर में किया जाता है। तवा ज़्यादातर लोहे का होता है। लोहे का होने के कारण इसको शनि का प्रतीक माना जाता है। तवे का प्रयोग बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इसके उपयोग से हमारे जीवन में बरकत के साथ-साथ धन दौलत की कमी तो दूर होती ही है, साथ में बीमारियां भी दूर होती हैं। इसलिए हमें तवे का सही उपयोग करना आना चाहिए। सबसे पहली बात तो जब भी तवे को यूज़ करें तो धोकर यूज़ करना चाहिए, क्योंकि हमारे बड़े बुजुर्ग भी यही समझाते थे और हमारे शास्त्रों में भी यही लिखा है कि तवे को कभी सूखा अग्नि पर नहीं रखना चाहिए। साइंस की दृष्टि से भी तवे को हमेशा धोकर यूज़ करना चाहिए, क्योंकि रात के समय कई कीड़े मकोड़े और छिपकली वगैरह घूमती रहती हैं। अगर हम बिना धोए तवे का यूज़ करेंगे तो इससे हमारी हेल्थ पर बुरा असर होगा। नंबर दो, अगर घर में दवाइयों का उपयोग ज़्यादा हो रहा है तो लड़ाई झगड़े, क्लेश, पति पत्नी में संबंध अच्छे नहीं हैं तो मिट्टी का तवा यूज़ करना चाहिए। सेहत की दृष्टि से भी मिट्टी का तवा बहुत अच्छा होता है, इससे पेट की बीमारियां ठीक होती हैं। नंबर तीन, तवे को कभी जूठे बर्तनों में नहीं रखना चाहिए। रोटी बनाने के बाद जब तवा ठंडा हो जाए तो इसको धो कर रखना चाहिए। कई लोग तवा यूज़ करने के बाद गैस के ऊपर ही छोड़ देते हैं या गैस के नीचे रख देते हैं या गैस के पीछे खड़ा कर देते हैं। ये तीनों बातें ही गलत हैं। तवे को हमेशा दक्षिण पश्चिम की तरफ अलमारी के अंदर छुपा कर रखना चाहिए। अगर इस साइड कोई अलमारी वगैरह नहीं है तो तवे के ऊपर कोई प्लेट वगैरह रख दें ताकि हमारा तवा किसी को नज़र ना आए। तवे को हमेशा लिटा कर ज़मीन पर सीधा रखना चाहिए। कभी भी बर्तन वाली अलमारी में खड़ा करके भी तवे को नहीं रखना चाहिए, ना ही कभी तवे को उल्टा करके रखना चाहिए। नंबर चार, कभी भी टूटा फूटा तवा यूज़ नहीं करना चाहिए।
अगर तवा पुराना हो गया है तो नया खरीदें और नया तवा हमेशा मंगलवार के दिन ही खरीदना चाहिए। जब भी तवे को पहली बार यूज़ करें तो शनिवार के दिन से यूज़ करना शुरू करें। तवे को, नए तवे को सबसे पहले धोकर उस पर थोड़ा सा नमक वगैरह डाल दें और उसको फिर कपड़े से पोंछ दें। उसके बाद उस पर थोड़े दूध के छींटे डालें। फिर उसके बाद रोटी बनाना शुरू करना चाहिए। ये बहुत शुभ होता है। शनिवार के दिन कभी भी नया तवा नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि तवा शनि को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए। अगर हम इन बातों का ध्यान रखेंगे तो इससे हमारे घर में बीमारियां भी कम होंगी और बरकत होगी, बच्चे भी हमारे कहना मानेंगे और घर परिवार में खुशियां रहेंगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ एक अच्छी सी बात के साथ। Thank you.